से पहले अपने सभी मित्रों की तरफ से प्रधानमंत्री जी का, अमित भाई का, नड्डा जी का और पूरी टीम का आभार व्यक्त करना चाहती हूं कि उन्होंने मेरिटोक्रेसी को और मेहनत को तवज्जो देकर सबको स्थान दिया और पूरे भारत को जो है एक केवल नक्शे पर नहीं बल्कि मंत्रालयों में भी उतारा है। और ऐसे में महिलाओं को बड़ी जिम्मेदारी दी है, वो भी प्रधानमंत्री जी की एक बहुत दूर की सोच है, क्योंकि लोग अब तक महिला सशक्तिकरण की बात करते रहे, लेकिन सशक्त महिलाओं के द्वारा देश का नेतृत्व हो, ऐसा प्रधानमंत्री जी ने करके दिखाया है। उनको अधिक जिम्मेदारी देने से उन्होंने देकर उन्होंने ये विश्वास पैदा किया है। और पिछड़ा वर्ग को हमेशा पिछड़ा रहे ऐसा नहीं है, पिछड़े वर्ग के लोगों को भी रिकग्निशन देकर, पहचान देकर जो जिम्मेवारी सौंपी गई है वो भी काबिले तारीफ है। और ऐसे में चाहे वो विदेश नीति हो, चाहे आत्मनिर्भर भारत की नीति हो, इस सब नीतियों के लिए मैं प्रधानमंत्री जी और उनकी पूरी टीम को हृदय से आभार व्यक्त करती हूँ कि जो भी शपथ के शब्द हैं उसमें से एक भी शब्द निरर्थक नहीं होगा और हम पूरा प्रयास करेंगे उसके एक एक शब्द में जान डालने का।
Facebook ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਪੇਜ ਡੇਲੀ ਅਜੀਤ, ਤੇ ਹਾਂ, ਨਾਲ ਹੀ ਦੋਸਤਾਂ ਨੂੰ ਪੇਜ ਲਾਈਕ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਇਨਵਾਈਟ ਕਰਨਾ ਨਾ ਭੁੱਲਣਾ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਹਿੰਦੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਬਰਾਂ ਵਾਸਤੇ ਲਾਈਕ ਤੇ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਸਾਡਾ Facebook page Ajit Samachar Hindi. YouTube ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀਡੀਓ ਖਬਰਾਂ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਹੁਣੇ Subscribe ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਦਾ official YouTube channel Ajit web TV. ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਅਜੀਤ ਹੁਣ Twitter ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਉਪਲਬਧ ਹੈ। Twitter ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਡੇਲੀ ਅਜੀਤ, ਤੇ Instagram ਦੇ ਉੱਤੇ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ-ਨਾਲ ਵੀਡੀਓ ਦੇਖਣ ਦੇ ਲਈ ਫੋਲੋ ਕਰੋ ਬਲੂ ਟਿਕ ਵਾਲਾ ਸਾਡਾ ਅਫੀਸ਼ੀਅਲ ਚੈਨਲ ਡੇਲੀ ਅਜੀਤ। ਇੰਨਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਅਜੀਤ ਦੇ ਵੀਡੀਓ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ Apple TV ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਤੇ ਨਾਲ ਹੀ ਅਜੀਤ ਅਖਬਾਰ ਦਾ ਡਿਜੀਟਲ ਐਡੀਸ਼ਨ ਪੜ੍ਹਨ ਦੇ ਲਈ ਡਾਊਨਲੋਡ ਕਰੋ ਅਜੀਤ ਈ-ਪੇਪਰ ਐਪ। ਤੁਹਾਡਾ ਆਪਣਾ ਭਰੋਸੇਯੋਗ ਚੈਨਲ, ਤੁਹਾਡੀ ਆਪਣੀ ਆਵਾਜ਼, ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਆਵਾਜ਼, ਅਜੀਤ।